सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और दबाईए इस बेल आइकन यानी घंटी को और पाएं लेटिस्ट वीडियो सबसे पहले नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हेल्थ जागरण में मेरा नाम है शालिनी और अभी आप देख रहे हैं न्यूटिशन ग्यान दोस्तों इवनिंग प्रिम्रोज ओईल उत्तर अमेरिका में पाये जाने वाले फूलों के बीच से तयार किया जाता है इसमें गामा लिलोलैनिक एसिड यानी जी एले पाया जाता है जी एले एक ओमेगा सिक्स फैटी एसिड होता है जो पौधो से प्राप्त किये जाने वाले तेल में पाया जाता है तो आईए जानते हैं इवनिंग प्रिम्रोज ओईल के मुख्य फाइदों के बारे में नमबर एक हिर्दय को स्वस्त रखने के लिए दैनिक रूप से इस तेल का उप्योग करना कॉलेस्ट्रॉल और रक्तचाप को कम करता है और कोरोनरी धमनी रोग से दिल की रक्षा करता है नमबर दो माशिक धर्म की समस्याओं का इलाज इवनिंग प्रिम्रोज ओईल पिरियट्स के दौरान होने वाली समस्याओं के लिए सबसे अच्छा प्राकरति कुपाए है इस तेल का उप्योग करने से PMS के लक्षन भी कम होते हैं नमबर तीन डाइबिटीज के लिए यहां तेल डाइबिटीज निऊरोपैथी से प्रभावित मरीजों में निऊरोपैथी के लक्षन जैसे हात और पैरों का सुन हो जाना पैरों और हातों की उंगलियों में दर दादी को रोकने में मदद करता है नमबर चार तवचा को स्वस्त रखे इवनिंग प्रिम रोज बीज से निकाले जाने वाला यह तेल बहुत ही हलका होता है और शुस्क तवचा को हाइडरेट रखने के लिए मौस्टराइजर के रूप में इस्तेमाल किया जाता है नमबर पांच सूजन का इलाज इवनिंग प्रिम रोज तेल में सूजन को कम करने वाले गुण होते हैं और इसलिए यह गठिया और चाती से जुड़ी समस्याओं के लक्षनों को ठीक करने के लिए उपियोग किया जाता है नमबर छे, हाइपर एक्टिव डिसॉर्डर का इलाज है हाइपर एक्टिव डिसॉर्डर एक मानसीक विकार है जो लाखो बच्चों को प्रभावित करता है इवनिंग प्रिम रोज तेल में मौझूद ओमेगा 6 फैटी एसिड इस बिमारी के लक्षन को कम करने में लाबकारी होता है नमबर साथ, ठकान को दूर करे इवनिंग प्रिम रोज तेल अच्छी गुणवत्ता वाले मचली के तेल के साथ उप्योग किया जा सकता है जो क्रोनिक फटीग सिंड्रॉम को ठीक करने के लिए उपचार के रूप में इस्तिमाल किया जाता है नमबर आठ, फॉर फर्टिलिटी इवनिंग प्रिम रोज तेल रक्त के प्रवा को उत्तेजित करता है जो नपुणशक्ता का इलाज करने के लिए उप्योग किया जाता है यह खराब पिनाईल रक्त प्रवा को फैलाने में मदद करता है नमबर नौ, बालों के लिए इस तेल में बहुत अच्छी मात्रा में आवशक fatty acid पाया जाता है जो scalp को भी पोशन देता है और कई अन्य बालों की समस्याओं का इलाज करता है नमबर 10 वजन कम करने की दवा है इवनिंग primrose तेल में linoleic acid होता है जो शरीर में fat को जलाने में मदद करता है नमबर 11 अस्थमा का उपचार करें अस्थमा के लक्षणों को कम करने या इसका इलाज करने के लिए primrose तेल की गोलियां या capsule का सेवन करना चाहिए अस्थमा का इलाज करने के लिए प्रति दिन 2-8 ग्राम प्रिम्रोज तेल का सेवन करें नमबर बारा, ब्रेस्ट पेन के लिए, यह स्तन में एठन या दर्द के लिए बहुत लोग प्रिया उपचार है, यहां तेल कई अलग-अलग तरीकों से तयार किया जाता है और दैनिक रूप से दो बार 120-160 मिलिग्राम की खुराक में इसका सेवन करना चाहिए, यहां तुरं नमारे इस चैनल हेल्थ जागरण को सब्सक्राइब कर लीजिए, फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में तब तक के लिए स्वस्त रहिए और खुश रहिए, धन्यवाद